सो हेलो एवरीवन, तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल MODERN PADHAI में। मेरा नाम है AMIR JAWED और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हिस्ट्री के chapter 5 में। जिस तरीके से हमने हिस्ट्री का बाकी जो चार चैप्टर्स है 1 2 3 4 सबको oneshot में कवर अप किया है और सभी को हमने 30 मिनट के अंदर ही कवर कर लिया है। तो उसी तरीके से आज का जो चैप्टर हमारा है उसको भी हम लोग ठीक उसी तरीके से कवर कर लेंगे। देखो, सबसे पहले आपको बता दें कि इस चैप्टर में आपको पढ़ना क्या है। इस चैप्टर का जो मेन बेस है chapter 5 में आपको प्रिंटिंग प्रेस से रिलेटेड बताया गया है कि किस तरीके से प्रिंटिंग प्रेस बंगाल में खास करके फ्लरिश्ड हुआ था, किस तरीके से वो क्या उसका अमल में आया, यानी कि वजूद बना उसका, देन उसका किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ, देन डेवलपमेंट हुआ तो उसके डेवलपमेंट के पीछे किनका हाथ सबसे ज़्यादा था, जिसमें एक आदमी को आपको सबसे ज़्यादा यह अहमियत देना, इंपॉर्टेंस, वो हमारे हैं उपेंद्र किशोर रॉय चौधरी। यहाँ से इन्हीं का सवाल बन करके आता है, डायरेक्टली सवाल बनता है कि क्या कंट्रीब्यूशन था, बोले write the contribution of Upendra Kishore Roy Chowdhury in development of printing press. इस तरीके के सवाल डायरेक्टली बन के आते हैं, तो उन पर भी हम खास तौर से ध्यान देंगे। और यहाँ पे जो पॉइंट्स हमने लिखे हैं आपके, यहाँ से आपके 2 मार्क्स या 1 मार्क्स के डायरेक्टली क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं। देन उसके बाद जो लास्ट टॉपिक बचता है इस हमारे चैप्टर का वो ये है कि बहुत सारे लोगों ने, जैसे बहुत बड़े बड़े हस्ते हैं जैसे कि गांधी जी, स्वामी विवेकानंद और रविंद्रनाथ टैगोर ने उस वक्त जो अंग्रेजों ने एजुकेशन सिस्टम को लाया था उसको क्रिटिसाइज़ किया है बहुत बुरे तरीके से। तो उन्होंने क्यों क्रिटिसाइज़ किया, किस वजह के क्रिटिसाइज़ किया और उसके अगेंस्ट में उन्होंने क्या सजेशन दिए कि किस तरीके से ये जो खामियां हैं इस सिस्टम में उसे ख़त्म किया जाए। तो आपको उम्मीद है कि इतना समझ में आ गया कि इस चैप्टर का ओवरव्यू कहाँ है और हमें कहाँ से कहानी शुरू शुरू करके कहाँ ख़त्म करना है। तो चलिए बिना किसी देरी के चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक पिछले चार चैप्टर्स का मेरा नहीं देखा oneshot, तो आप उसको आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। उसके अलावा डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। आइए कहानी स्टार्ट करते हैं। तो प्रिंटिंग प्रेस जो हमारा है, यहाँ पे बात आपको देखो, यहाँ बात शुरू होता है कि सेवनटीन हंड्रेड सेवेंटी यानी कि 1770 में प्रिंटिंग प्रेस हमारा स्टैब्लिश्ड हुआ था कोलकाता में। अब देखो, सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस स्टैब्लिश हुआ 1770 में कोलकाता में। जब प्रिंटिंग प्रेस स्टैब्लिश हुआ था तो प्रिंटिंग प्रेस जितने भी साथ स्टार्टिंग में स्टैब्लिश हुए थे आपके, उनमें सिर्फ एक ही तरह का पैटर्न था प्रिंट करने के। ज़्यादातर जो प्रिंटिंग प्रेस थे वो सिर्फ और सिर्फ न्यूज़पेपर्स को ही प्रिंट करते थे और न्यूज़पेपर से कुछ ज़्यादा उनका बिजनेस नहीं बनता था। तो इसके अलावा वो और भी बहुत सारी चीज़ ट्राई करते थे, जैसे कि रिलीजियस बुक्स हो गए, या इसके अलावा जो इंटरेस्टिंग चीज़ें जो उस वक्त के लोग पढ़ना पसंद करते थे वो उनको प्रिंट करते थे कि ताकि उनका प्रिंटिंग प्रेस भी चलता रहे, क्योंकि अब ये कहीं ये इन्वेस्टमेंट हो रहा था वहाँ से रिटर्न भी आना चाहिए। तो उस वक्त इस तरीके का काम होता था। लेकिन ओवरऑल जो प्रिंटिंग प्रेस था ये पूरे पूरे घाटा में जाता था और काफ़ी महंगा भी होता था छपाई उसका, क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा थी नहीं। प्रिंटिंग प्रेस जो बने थे काफ़ी महंगे महंगे इक्विपमेंट्स वहाँ पे यूज़ होते थे, तो जो छपाई का खर्चा आता था वो बहुत ज़्यादा आता था, इसलिए प्रिंटिंग प्रेस में छपाई बहुत ज़्यादा महंगी भी हुआ करती थी। इसी से रिलेटेड एक कोटेशन है हमारा इनका सर विलियम जोन्स का, उन्होंने कहा कि printing is dear at Calcutta. अब डियर के माने वो डियर नहीं है आपका जिसे आप समझ रहे हैं, यहाँ पे डियर के माने महंगा है। Printing press is dear at Calcutta मतलब कलकत्ता में छपाई बहुत महंगी है, ये सर विलियम जोन्स का कहना था।
ठीक है। और इसके अलावा एक हम लोग बात हाईलाइट डालते हैं कि ग्राहम शॉ ने एक किताब लिखा था, ग्राहम शॉ राइटर, तो उन्होंने एक बुक लिखा था, उनका बुक का नाम था आपका प्रिंटिंग इन कोलकाता। अब प्रिंटिंग इन कोलकाता जो उन्होंने बुक लिखा था, ये बुक उन्होंने लिखा था 1800 में, 1800 में। और इस बुक में उन्होंने मेंशन किया है कि 1770 से 1800 के बीच में जितने भी प्रिंटिंग प्रेस बनी है उनका उन्होंने जिक्र किया है। तो टोटल उन्होंने अपने बुक में 40 प्रिंटिंग प्रेस के बारे मेंशन किया है जो कि इसी पीरियड के दौरान में आपके इस्टेब्लिश्ड हुए थे 1770 से 1800 के बीच में, ठीक है। उनमें बहुत सारे के बहुत सारे आपका न्यूज़पेपर्स का नाम है आपका, ठीक है। और प्रिंटिंग प्रेस थे तो वो प्रिंटिंग प्रेस खास करके किन किन न्यूज़पेपर्स को प्रिंट किया करते तो उनका नाम इनके बुक में डाला है। जैसे मैंने सिर्फ दो लिखा है, बाकी का नाम आपको नोट्स में मिल जाएगा। और नोट्स आपको मिलना कहाँ से, टेलीग्राम चैनल से, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप जाके टेलीग्राम पे डायरेक्ट सर्च कर, कर सकते हैं MODERN PADHAI, आपको मेरा Telegram channel मिल जाएगा, वहाँ से जाइए और नोट्स को डाउनलोड कीजिए। अदरवाइज इसको आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट भी इस बोर्ड का, और जो बातें मैं बोल रहा हूँ उसको अगर आप नोट कर लेते हैं साथ साथ, इससे क्या एग्जाम का आपका प्रैक्टिस हो जाएगा और आपको याद भी हो जाएगा, आप बिना नोट्स के भी आप काम कर सकते हैं, ठीक है। आगे आते हैं हम लोग टॉपिक पर। तो दो नाम लिखा है मैंने, इंडिया गैजेट और एज एजेटिक मिरर, इसके अलावा बंगाल गैजेट भी था, बहुत सारे बुक्स था उनके, तो तीन नाम ऐसे याद रखेंगे आप, बहुत ज़्यादा फेमस है। उसके बाद टॉपिक आगे बढ़ाते हैं तो 1777 में, 1770 में जेम्स हिकी ने पहला, उन्होंने अपने अपना प्रेस कायम किया था। बेसिकली 1770 में जो हमारे ये थे जेम्स हिकी, उन्होंने अपना एक प्रिंटिंग प्रेस कायम किया था। और 1800 में फोर्ट विलियम कॉलेज का फाउंडेशन हुआ था। फोर्ट विलियम कॉलेज से रिलेटेड सवाल आते ही हर साल, तो 1800 में फोर्ट विलियम कॉलेज आपका स्टैब्लिश हुआ था, वो भी कलकत्ता में, ठीक है। अभी तक देखो, अभी तक जो सिनेरियो था प्रिंटिंग प्रेस का वो बस यही था कि नॉर्मली ब्लैक एंड वाइट ही प्रिंट हुआ करते थे और काफ़ी महंगी पड़ती थी प्रिंटिंग, क्योंकि इक्विपमेंट्स बहुत ज़्यादा महंगे हुआ करते थे और उनको कम दाम में यानी कि कम इन्वेस्टमेंट करके वहाँ से ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की प्रिंटिंग को लेना, ये टेक्नोलॉजी अभी तक लोगों को मालूम नहीं थी जब तक उपेंद्र किशोर रॉय का एंट्री नहीं हुआ था कहानी में। तो फिलहाल अभी जो कहानी चल रहा है वो कहानी उनके बिना है, मेन हमारा हीरो अभी कुछ देर के बाद आएगा। हम लोग बात करते हैं मिशन प्रेस के बारे में। मिशन प्रेस को फाउंड किया गया था श्रीरामपुर में। अब ये जो मिशन प्रेस था, यहाँ सवाल आता पूछा था व्हाट इज मिशन प्रेस, इनका क्या काम था, क्या रोल था इनका, तो इनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट था, ध्यान सुनिएगा। 1800 से लेकर के 1832, बेसिकली 1800 के आसपास 1800 में ही स्टैब्लिश किया गया था जब फोर्ट विलियम कॉलेज स्टैब्लिश हुआ था। तो 1800 से लेकर के 1832 के बीच में इन्होंने लगभग आपका देख सकते हैं 2,12,000 बुक्स इन्होंने पब्लिश किए थे, यानी कि प्रिंट किया था, वो भी इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट 45 लैंग्वेजेस में। इंडिया के डिफरेंट 45 लैंग्वेजेस में इन्होंने 2,12,000 बुक पब्लिश किए थे। इसके अलावा जो बाइबल जो बुक थी, उन्होंने बाइबल बुक को भी इंडिया के डिफरेंट 45 लैंग्वेजेस में पब्लिश किया था। तो बहुत इंपॉर्टेंट इन्होंने काम किया था आपका। लेकिन वही बात है कि ये ज़्यादा टाइम तक चल नहीं पाए। चलने का रीज़न ये था कि ये प्रिंटिंग प्रेस भी घाटे में चली जा रही थी और यहाँ से बहुत ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट नहीं हो पा रहा था।
तो जब प्रॉफिट जनरेट नहीं हो पा रहा था तो इसको चलाना भी काफ़ी मुश्किल हो गया था। एंड then finally economic की वजह करी, मतलब लो इकोनॉमी होने का वजह कर, सही से सब इन्वेस्टमेंट ना मिलने की वजह करी, मेन रीजन इसका बंद होने का था कि इसे इन्वेस्टमेंट सही से नहीं मिल पा रहा था और ना ही प्रॉफिट जनरेट हो पा रहा था इस बिजनेस के थ्रू। तो 1837 में आपका ये कहानी खत्म हो गया। लेकिन फिर आगे आता है, यहाँ से दो पॉइंट्स ये मैंने ऐसे लिख रखा है, यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्टली फ्रेम होते हैं। बोलता right relation between printing press and education and right relation between printing press and a trade. मतलब printing press as a trade, तो लोगों ने किस तरीके से प्रिंटिंग प्रेस को एज ए ट्रेड लेके गए, अभी तो, तो घाटा चल रहा है तो उसको कैसे एज ए ट्रेड लेके गए थे, तो बहुत आसान था एज ए ट्रेड लेके जाना उसको। तो पहले एजुकेशन का बात करते हैं। अब देखो प्रिंटिंग प्रेस जो है तो ये, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अपना अदा करती है किसी भी एजुकेशन सिस्टम में। एजुकेशन है तो आपका, जैसे सपोज आप अभी पढ़ रहे हो तो पढ़ने के लिए आपको बुक चाहिए, तो वो बुक आया कहाँ से, कहीं ना कहीं प्रिंटिंग प्रेस में वो प्रेस हुआ आपका, छापा गया उसको। अब अगर वो जो काम, वो जो आप क्या बोल सकते हैं फैक्ट्री है, वो फैक्ट्री इस बुक को छापना ही बंद कर दे तो आपको ये बुक मिलेगा नहीं, आपको ये बुक मिलेगा नहीं तो आप पढ़ोगे कैसे, क्योंकि जो टीचर्स के पास जो नॉलेज है वो कहाँ तक पहुँचा पाएगा टीचर्स आपके लिए। और टीचर जितना भी समझाए आपको गो थ्रू बुक से जाना पड़ता है, बुक आपको कहीं ना कहीं अच्छे से पढ़ना पड़ता है। तो बुक एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखता है एजुकेशन सिस्टम में। और ये जो बुक है ये प्रिंट होता है आपका प्रिंटिंग प्रेस में, तो बहुत इंपॉर्टेंट कनेक्शन है इसका। इस बात को आप अच्छे से अंदा-, अपने अंदाज में लिख सकते हैं कि प्रिंटिंग प्रेस किस तरीके से एजुकेशन को सपोर्ट करता है। इसके अलावा वहाँ पे एक टॉपिक आप किताब में देखिए मॉडर्न एजुकेशन कैसे इन्होंने सपोर्ट किया। तो मॉडर्न एजुकेशन में जहाँ पे वर्ड आता है आप समझ जाए कि इंग्लिश एजुकेशन की यहाँ पे बात हो रही है। तो इंग्लिश में डिफरेंट बुक्स को इन्होंने स्टैब्लिश किया, स्टैब्लिश सॉरी स्टैब्लिश बोल रहे प्रेस किया इन्होंने, छापा गया, इस तरीके से उन्होंने पूरे एजुकेशन को फैलाया। अब अगर ये प्रिंटिंग प्रेस ही ना होता तो उस वक्त जो कलकत्ता कॉलेज था, बीथुन कॉलेज था, संस्कृत कॉलेज थे, ये सब बेमाने हो जाते, इनका कोई मीनिंग ही नहीं रहता, मीनिंगलेस रह जाता है इनका फाउंडेशन, क्योंकि इन सभी में देना था एजुकेशन, और एजुकेशन का मेन बेस होता है बुक्स। इसके अलावा कॉपी भी है, क्योंकि कॉपी हम लोग यूज़ करते हैं नोट करने में, और कॉपी प्रिंटिंग प्रेस में ही आपका प्रिंट किया जाता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, बहुत इंपॉर्टेंट रोल था इनका प्रिंटिंग प्रेस का एजुकेशन सिस्टम में। अब इतनी सारी बातें सुनने के बाद मुझे उम्मीद है कि इसका आंसर आप एग्जाम में खुद से जनरेट करके लिख सकते हैं। और अगर आप बुक पढ़ लेते हैं इस लेक्चर को देखने के बाद तब तो सोने पर सुहागा है, बहुत अच्छी बात होगी। खैर आगे आते हैं हम लोग printing press as a trade. अब printing press as a trade इसको समझ थोड़ा सा बात समझेंगे। पहले हम लोग आते हैं उपेंद्र किशोर रॉय चौधरी के पास। उपेंद्र किशोर रॉय चौधरी जो थे, इनका जन्म हुआ था अठारह में, वो भी बांग्लादेश में। देखो बांग्लादेश मैंने यहाँ लिखा है डायरेक्ट, किताब में एक जगह का आपका नाम दिया है, वो जो जगह है वो एग्जैक्टली अभी बांग्लादेश में, इसलिए मैंने बांग्लादेश यहाँ लिख दिया आपका। तो इनका पैदाइश बेसिकली बांग्लादेश में हुआ था आपका। तो इन्होंने इस्टेब्लिश किया था यू रॉय एंड सन्स के नाम से एक प्रिंटिंग प्रेस किया था। अब यहाँ तक कहानी पहुंची कैसे, पहले उस पर आते हैं। ये बांग्लादेश के रहने वाले थे। उस वक्त जिस एरिया में ये ये रह रहे थे, जो अभी बांग्लादेश में है, वो बहुत हरा भरा इलाका था, बहुत हरियाली वाला इलाका था, और इंसान जिस इन्वायरमेंट में रहता है तो उसे उस इन्वायरमेंट का असर उसके दिमाग पर जरूर पड़ता है। तो ये काफ़ी खुश मिजाज इंसान थे और साइंस की दुनिया में काफ़ी नाम भी था इनका, और इन्हें बच्चों को पढ़ाने में, उन्हें एजुकेट करने में काफ़ी इंटरेस्ट था, इन्हें मज़ा आता था। इसके अलावा ये आर्टिस्ट भी थे, इनके ड्राइंग वगैरह भी किया करते थे। तो ये अपने ड्राइंग के जरिए, अपने अलग अलग खूबसूरत ड्राइंग के जरिए बच्चों को एजुकेट करते थे। अब जो छोटे बच्चे होते हैं बेसिकली वन टू क्लास के, नर्सरी क्लास के, उनके लिए जो है ना एकदम बिगनिंग में उनके लिए ड्राइंग ही सबसे बेस्ट तरीका होता है किसी भी चीज़ को समझाने के लिए, पिक्चर ही सबसे बेस्ट है। तो ये पिक्चर बना बना के समझाते थे। तो एक बार उन्होंने क्या किया कि एक पूरा एक बुक बनाया था, पिक्चर वाला बुक था आपका बच्चों के लिए, और उन्होंने इस, इस, इन्हें, इन्होंने उसको भेजा प्रिंट के लिए। अब जब वो बुक प्रिंट होकर के आई तो वो उसकी प्रिंटिंग से काफ़ी नाखुश थे, यानी कि उनको उस प्रिंटिंग में मज़ा ही नहीं आ रहा था। जो कलर्स उसमें उभर के आने चाहिए वो कलर उसमें उभर के नहीं आ रहे थे सही ढंग से, और प्रिंटिंग काफ़ी ख़राब थी, काफ़ी लो क्वालिटी की थी। तो जब इन्होंने इस चीज़ को देखा तो उन्हें ये समझ में आई, ज़रूरत समझ में आई कि नहीं, बंगाल में भी हमारे अपने शहर कलकत्ता में एक अच्छा प्रिंटिंग प्रेस होना चाहिए। बस उनका ये सोचना था कि U N Roy and sons printing press का फाउंडेशन आपका वजूद में आ गया। अब इन्होंने किया क्या, इन्होंने अपनी पूरे टेक्नोलॉजी का यूज़ किया। इनके जो दोस्त थे फॉरेन कंट्री में, वहाँ से उन्होंने महंगे महंगे इक्विपमेंट्स मंगाए। बेसिकली महंगे बोले या बोल सकते कि हायर क्वालिटी के, अच्छे क्वालिटी के कलर्स मंगाए कि ताकि जो प्रिंटिंग है वो काफ़ी बेहतर तरीके से हो पाए। इनके आने के बाद ही प्रिंटिंग प्रेस में कलरफुल प्रिंटिंग पॉसिबल हो पाई थी। मैंने पहले ही बताया आपको कि इनके एंट्री से पहले तक, हमारा जो मेन हीरो है इस कहानी का, इनके एंट्री से पहले तक जो बाकी लोग थे वो ब्लैक एंड वाइट ज़िंदगी गुजार रहे थे। इनके आने के बाद ही कलरफुल लाइफ की शुरुआत हुई थी, ठीक है। और इन्होंने अपने हाई टेक्नोलॉजी का यूज़ किया। तो इस तरीके से जा कर के कहीं ना कहीं 1895 में ये कामयाब रहे अपना बनाने में, you you Roy and सन। शुरू में इसका नाम सिर्फ उपेंद्र रॉय प्रेस था आपका, बाद में इसमें साइंस का नाम इस तरह जुड़ा, इनका बेटा बाद में आकर के इसमें मतलब अपना सपोर्ट देता है कि हम भी इसको आगे एज अ फैमिली लेकर के चलेंगे, मतलब एज अ फैमिली बिजनेस लेकर के आगे बढ़ेंगे। तब जाकर के इसका पूरा नाम पड़ जाता है U N Roy and sons, यानी कि उपेंद्र नाथ रॉय एंड सन्स, इस तरीके से इसका नाम पड़ता है। कहानी ये है पूरा। देन लास्ट में इनका जो काम था 1897 में इनका वर्क पेनरोज लंदन में एक प्रेस था उस वक्त, जो कि बहुत बड़ा प्रेस था, और उस वक्त जो वो लंदन का प्रेस था सबसे अच्छा माना जाता था प्रिंटिंग प्रेस की दुनिया में। और वहाँ पर इनके काम को, काम से रिलेटेड मतलब जो ये प्रिंट किया करते थे जो चीज़ें, उनको जगह दी गई थी पेनरोज में, लंदन के प्रेस में। तो काफ़ी बड़ी सक्सेस था इनके लिए, ठीक है। इस तरीके से ये आगे बढ़े थे और ये बहुत सारी चीज़ें उन्होंने किया था, डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स के बुक्स इन्होंने प्रिंट की और भी कलरफुल वगैरह, और लोगों को इन्होंने बताया कि किस तरीके से कलरफुल जो प्रिंटिंग है उसको हम लोग बहुत आसानी से कम इन्वेस्टमेंट में, यानी कि किफ़ायती इन्वेस्टमेंट में सही तरीके से मैनेज कैसे कर सकते हैं, सारी चीज़ें उन्होंने सिखाया था। लेकिन एट द एंड हर चीज़ का एंडिंग हैप्पी एंडिंग होता नहीं है, तो इसका जो प्रिंटिंग प्रेस था, ये इस प्रिंटिंग प्रेस का भी एंडिंग हैप्पी एंडिंग नहीं था। इसका एंडिंग लास्ट में लिखा नहीं एंडिंग कब हुआ था, एंडिंग इसका हुआ था इस ईयर में आपका और इसका एंडिंग होने का सबसे बड़ा रीज़न ये था कि जब इनके जो पोते थे बेसिकली वो संभाल रहे थे आगे चल के, क्योंकि इनके गुजर जाने के बाद अब ये कब तक रहेंगे, हर इंसान के एक लाइफ टाइम है, वो तो चले गए। इनके पोते जब गुजारे तो उनका पोता को इस बिजनेस से रिलेटेड कोई नॉलेज भी नहीं था और ना ही उनका कोई इंटरेस्ट था। नॉलेज होना एक अलग, नॉलेज ना होना कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन इंटरेस्ट ना होना सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। इंटरेस्ट नहीं था तो उन्होंने उसको सीखने की कोशिश भी नहीं की, तो उन्होंने क्या किया कि इस पूरी कंपनी को किसी और से बेच दिया। अब देखो हर आदमी तो इनके जैसा शार्प माइंडेड था नहीं कि उपेंद्र किशोर चौधरी जैसा तो सारा सारा सबका तो दिमाग है नहीं कि भैया उसी चीज़ को अच्छे से स्टैब्लिश करके फिर से फ्लरिश कर ले। तो एट द एंड ये जो कंपनी थी ख़त्म हो जाती है, पूरे तरीके से बर्बाद हो जाती है। अब ये हुआ एक पहला पार्ट कंप्लीट आपके इस चैप्टर का। जो सेकंड पार्ट में आपका बहुत सारा ये आता है बंगाल एंड साइंटिफिक टेक्नोलॉजी। अब देखो यहाँ से जो बड़े क्वेश्चंस तो आते हैं नहीं, यहाँ से इसके बारे में आपको पढ़ना है Calcutta science college, Bose institute, national council of education, Bengal technical institute, आपका ये सारी चीज़ें। यहाँ से सवाल सिंपली यही पूछे जाते हैं कि ये कब आपके बने थे, कौन से ईयर में इनका फाउंडेशन होता है, किसने किया था। तो ये सारी बातें मैंने नोट्स में डाल रखा है, आप नोट्स में देख लेना, Telegram channel से आकर डाउनलोड कर ले, नोट्स में देख लेना। यहाँ पे हम लोग इस पर तो फिलहाल के लिए टाइम अपना वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि जितना जल्दी हो सके कॉम्पैक्ट वे में पूरा का पूरा चैप्टर आपको बता दिया जाए, क्योंकि टाइम बहुत कम है, कल ही आपका एग्जाम है, है कि नहीं, ठीक है, और आपको और भी पढ़ना है, सिर्फ यही थोड़ी पढ़ना है, ठीक है। चलिए, और मैप पॉइंट पर ये वीडियो आएगा, बने रहे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले, और अपने दोस्तों के साथ शेयर शेयर ज़रूर करें, क्योंकि उनको भी ज़रूरत है, है ना। ज़बान थोड़ी सी फिसल रही है, पता नहीं क्यों, बट फिसल रही है, खैर चलता है, गर्मी का असर हो सकता है, गर्मी बहुत है, मैंने पंखा ही बंद कर रखा है। आगे आते हैं इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक पर। तो ये जो चैप्टर का लास्ट टॉपिक वो बेसिकली क्रिटिसाइज, जो मैंने स्टार्टिंग में ही बताया आपको। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं, देखो जो एजुकेशन सिस्टम अंग्रेज लाए लाए थे, एजुकेशन सिस्टम उनका हिंदुस्तान में लाने का कोई टारगेट नहीं था, वो बस इसलिए लाए थे क्योंकि उन्हें एक नौकर चाहिए था अपने कंपनीज में या अपने दफ्तरों में काम करने को। वो चाहते थे कि हमारे ऑफिस में आप काम तो करना हो, उनका ऑफिस तो ऑफिस में काम करने वाला क्लर्क चाहिए, बाहर सिक्योरिटी गार्ड चाहिए, चपरासी चाहिए, बस इसी के लिए उन्होंने एजुकेशन सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया, क्योंकि उनके सोसाइटी के जो लोग थे जो इंग्लिश लैंग्वेज जानते थे वो तो चपरासी का काम करेंगे नहीं, लेकिन हिंदुस्तानी जो थे वो तो करेंगे, क्योंकि उनकी आर्थिक स्थिति आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब थी, तो उनको करना है, इकोनॉमिकली बहुत ख़राब हालत था। तो बस उसी रिलेटेड वो लाए थे अपना एजुकेशन सिस्टम, जो कि इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम हमारा था। तो इससे ये बात तो साफ जाहिर होती है कि उनका माइंड डेवलपमेंट पर या इस एजुकेशन के थ्रू इंडियन जो यंगस्टर्स है उनको डेवलप करने का कोई रास्ता नहीं था, यानी कि स्किल डेवलपमेंट से रिलेटेड इनका कोई भी मकसद नहीं था। इनका बस पर्पज़ एक था कि हम उन्हें पढ़ाएं और बस इतना पढ़ा दे कि हमारे जो ऑफिसेज में जो काम की ज़रूरत है, चपरासी की, चाय वगैरह ला के हमें दे दे, पोछा लगाने वाले का काम हो गया, बस उतना ही चाहते थे वो, बस वही काम करते थे। तो इसे क्रिटिसाइज़ बहुत किया गया। स्वामी विवेकानंद ने बोला है कि ये जो एजुकेशन सिस्टम है ये अंदर ही अंदर हिंदुस्तानियों को ख़त्म कर रही है, क्योंकि उनके अंदर का जो स्किल डेवलपमेंट होना चाहिए, जो माइंड डेवलप होना चाहिए, वो नहीं हो पा रहा है। ये बस ये जो एजुकेशन है ये पूरे तरीके से एक ब्राउन साहब को क्रिएट कर रहा। ब्राउन साहब का चर्चा हमारा सेकंड चैप्टर में भी हुआ था, जो सिंपली ये बोलता है कि जो भी एजुकेशन सिस्टम था उसके थ्रू एक ऐसा इंडियन क्रिएट हो रहा है जो फिजिकली तो बाहर से देखने में आपको इंडियन लगेगा, बट ऐसा कल्चर वो अंदर से हिंदू अंग्रेज रहेगा और साथ ही साथ उसका माइंड जो डेवलप्ड नहीं हुआ रहेगा, वो बस चपरासी और क्लर्क की नौकरी करने के ही लायक रहेगा। तो इन्होंने उन्होंने बोला कि नहीं, इसको हमें हटाना बहुत ज़रूरी है और इससे रिलेटेड उन्होंने बहुत सारे काम भी किए थे। ये हुआ। देन गांधी जी ने भी इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया, क्योंकि गांधी जी को क्रिटिसाइज़ करने का सबसे पहला पॉइंट ये था कि वो ये नहीं चाहते थे कि इंडिया में हमारा Hindi लैंग्वेज के अलावा कोई और लैंग्वेज यहाँ पर आकर के हावी हो जाए। तो बेसिकली उस वक्त ये हो रहा था कि अंग्रेजी जो लैंग्वेज है वो Hindi लैंग्वेज के ऊपर हावी हो रही थी, तो वो इसके अगेंस्ट थे। देन टैगोर, हमारे रविंद्रनाथ टैगोर, वो तो सिंपल ये बोलते थे कि ये जो एजुकेशन सिस्टम अंग्रेज लेकर के आए हैं ये एक बंदिश है, ये एक बंदिश है आपका, और बंदिश में रह करके तालीम हासिल नहीं की जा सकती है। उनका बोलना था कि एजुकेशन हम फ्रीडम में रह करके ले सकते हैं, क्योंकि एजुकेशन बेसिकली एक फ्रीडम ही है और उसे अगर हम लोग आज़ाद माहौल में लेंगे तभी जा कर के हमें उससे ज़्यादा बेनिफिट पहुंचेगा, ये उनका बोलना था। वो ये बोल रहे थे कि अगर हम किसी चार दीवारी बंद दीवारी में हम अगर एजुकेशन देते हैं तो उससे माइंड डेवलप नहीं होगा, बच्चों को चाहिए कि उसे खुले इन्वायरमेंट में, इन्वायरमेंट के साथ एजुकेशन दिया जाए। अब आप ही ज़रा सोच के देखो, किसी एक इंसान को पर्टिकुलर एकदम मतलब टाइम बैठा दिया गया, दिन में आपको उसको आठ के आठ घंटा पूरा बैठा दिया जाए सुबह से लेकर के रात तक पढ़ने के लिए, और उसे पूरे दुनिया में बाहर क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं, उसके उसके आसपास क्या एक्टिविटी हो रही है, उससे उसे कोई भी खबर ना दिया जाए और ना ही उसके उसे किसी भी तरीके से बाहर की दुनिया से जोड़ा दिया जाए। मतलब वो किसी भी तरीके से किसी भी सोर्स के थ्रू बाहर से अगर जोड़ रहा है तो सारे सोर्सेज को ख़त्म कर दिया जाए। तो इससे क्या एक नुकसान होगा कि वो बच्चा पढ़ तो लेगा, लेकिन पढ़ने के बाद उसके दिमाग में सिर्फ वही रहेगा जो उसे पढ़ाया गया है, और इस तरीके से उसका माइंड वॉश करना, ब्रेन वॉश करना काफ़ी आसान है। तो ये कहीं ना कहीं ये चीज़ हो रहा था उस वक्त अंग्रेजी तालीम के जरिए। तो रविंद्रनाथ टैगोर इसके अगेंस्ट थे। रविंद्रनाथ टैगोर इसलिए बोल रहे थे कि हमें इन चार दीवारों को तोड़ना होगा और हमें खुले माहौल में, आज़ाद माहौल में, आज़ाद इन्वायरमेंट में हमें यहाँ पर इन्हें एजुकेशन प्रोवाइड करना होगा। ये इनका कहने का बात था। और इसी से रिलेटेड इन्होंने रामकिशन मिशन की शुरुआत की थी। रामकिशन मिशन से रिलेटेड ये कहते हैं कि मेरा दिल मेरा जान सब रामकिशन मिशन है और मैं इसके थ्रू हिंदुस्तानियों को आज़ाद माहौल में पूरे खुले इन्वायरमेंट में एजुकेशन देना चाहता हूँ। रामकिशन मिशन आप देख सकते हो कि स्टार्टिंग में उन्होंने एक पेड़ के नीचे शुरू किया था, इन्वायरमेंट से ही रिलेटेड है आपका। तो एजुकेशन जो आप ले रहे हैं वो तभी आपके लिए प्रॉफिटेबल है जब आप उसे अपने आसपास इन्वायरमेंट से कनेक्ट कर पाते हैं। अगर आप सिंपली उस एजुकेशन को एज रट्टा मार रहे हैं, है ना, एज रट्टा मार रहा है, बस जो किताब में लिखा उसको पढ़ रहे हैं, बट एक्चुअल वो क्या सेंस करता है, उसका क्या मीनिंग निकल रहा है, आप उससे बेखबर है। तो ये एजुकेशन बस ऐसा है कि एज अ मेमोरी कार्ड में जैसे गाना स्टोर रहता है, बस वैसे ही आपके ब्रेन के मेमोरी में कहीं ना कहीं ये इन्फॉर्मेशन स्टोर रहेगा। बट ये इन्फॉर्मेशन किस तरीके से, क्या एप्लीकेशन इसका, हम इसको किस तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, आप इस चीज़ से बेखबर रहोगे। और यही चीज़ रविंद्रनाथ टैगोर नहीं चाहते थे, तो उन्होंने इसके अगेंस्ट में जाकर के रामकिशन मिशन को शुरू किया था। रामकिशन मिशन आज भी है और आज भी वो किस ऊंचाइयों पर अपना काम कर रहा है, आप इससे बहुत अच्छी तरीके से वाकिफ़ हैं। तो बच्चों आज के हमारे वीडियो में जो chapter 5 था, इसमें बस इतना ही बात है, इतना ही था ये सारे बात हमारे। लास्ट में रविंद्रनाथ टैगोर ने बहुत सारी बातें कही हैं, क्योंकि इन सारी बातों को ध्यान से सुनना, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, पूछा जाता है राइट कॉन्ट्रीब्यूशंस या फिर right Rabindranath Tagore ideas on education, उनका क्या आइडियाज़ था एजुकेशन पर, या किस तरीके से उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया, या सीधा बोलते हैं कि रामकिशन मिशन से रिलेटेड उन्होंने क्या काम किए थे। तो जैसे भी सवाल पूछ ले जवाब यही होगा जितना मैंने आपको अभी बताया। अब मुझे उम्मीद है कि आपको ये पूरा लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है, आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि वीडियो को लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं इस तरीके का और अच्छे से तरीके कंटेंट आपके लिए लाता रहूँगा। और साथ में नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि वीडियो कैसा लगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि उससे आपके साथ साथ मेरा भी ग्रोथ होगा। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटा है उसको तोड़ दे फोड़ दे, जो करना है करो, लेकिन उसको बजा दो, बजा दो उसका। अब वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लेना, क्योंकि अच्छी चीज़ें दोस्तों तक पहुंचानी चाहिए, आपका भी अच्छा होगा। ठीक है, हम लोग बहुत जल्द मिलेंगे अपने अगली वीडियो में। अगला वीडियो आने वाला है, लास्ट वीडियो में बनाने वाला हूँ हिस्ट्री पे, कि आपको क्या क्या गलती नहीं करनी है हिस्ट्री का आंसर्स लिखने में, और क्या किन बातों का ध्यान रखना है कि ताकि आपके हिस्ट्री में मार्क्स आपके कम आए। इसके अलावा हिस्ट्री सजेशंस पे, सॉरी कम नहीं आए, ज़्यादा है, मतलब अच्छे मार्क्स आए। <laughs> ठीक है, हिस्ट्री जो सजेशन है उस पर मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, आप आई कार्ड पे क्लिक करके डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, और सजेशन आपको मेरे Telegram channel पे मिल जाएगा। ठीक है, हम लोग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पढ़ाई करते रहें। Best of luck for your next exam. चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चलिए बाय बाय।